हेलो एवरीवन, नमस्ते। इस वीडियो में हम सीखेंगे कि Zoho Books में हम अपने GST details कैसे डालते हैं। GST settings कॉन्फ़िगर करने के लिए अपने Zoho Books Organisation में लॉगिन कर लें। Settings में जाएं और taxes को सेलेक्ट करें, फिर GST settings पर क्लिक करें। इस पेज पर आप अपने GST के डिटेल्स को भर सकते हैं। यहाँ अपना GSTN number डालें। अपने GSTN को GST portal से वैलिडेट करने के लिए गेट टैक्स पेयर डिटेल्स पर क्लिक करें। यहाँ उस डेट को डालें जब आपका GST register हुआ है। यदि आपका बिजनेस कॉम्पोजिशन स्कीम में रजिस्टर है तो इस बॉक्स को सेलेक्ट करें और उचित परसेंटेज को सेलेक्ट करें जो आपको GSTR 4 filing में पे करना होता है। कॉम्पोजिशन स्कीम वैसे GST registration होते हैं जिनका सालाना आय 1.5 करोड़ से कम हो और जो किसी को टैक्स चार्ज नहीं कर सकते हैं। यहाँ आप सेल्स ट्रांजैक्शन के लिए रिवर्स चार्ज के ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। ये ऑप्शन आप तब यूज़ कर सकते हैं जब आप कुछ ऐसे सामान को बेचते हैं जिसको सरकार ने इसके अंडर स्पेसिफाई कर रखा है, जैसे कि अगर आपका ट्रांसपोर्ट का बिजनेस है या फिर आप ई कॉमर्स सर्विस प्रोवाइड करते हैं। यदि आपका बिजनेस SEZ और ओवरसीज ट्रेडिंग में शामिल है तो आप इस बॉक्स को सेलेक्ट करें। SEZ का मतलब वैसे लोगों से होता है जिनका बिजनेस सरकार के द्वारा चिन्हित किसी विशेष जगह पे होता है और ओवरसीज़ का मतलब देश के बाहर निर्यात से है। फिर उस अकाउंट को चुनें जिसमें आपको कस्टम ड्यूटी के चार्जेस ट्रैक करने हैं। यदि आप अपने डिजिटल सर्विसेज की सेल्स को ट्रैक करना चाहते हैं तो इस बॉक्स को चुनें। डिजिटल सर्विसेज इंटरनेट के द्वारा सेल्स और सर्विसेज किया जाता है, जैसे कि इंटरनेट पे एडवर्टाइज करना, क्लाउड सर्विसेज जैसे Zoho Books। अपनी ये सारी डिटेल्स डालने के बाद सेव पर क्लिक करें। आप यहाँ अपने ऑर्गेनाइजेशन के डिफ़ॉल्ट टैक्स को चुन सकते हैं। यहाँ आपके द्वारा सेलेक्ट किया गया टैक्स आपके ऑर्गेनाइजेशन के सारे आइटम्स पे डिफ़ॉल्ट सेट हो जाएगा। यदि आपके आइटम्स के टैक्स रेट अलग है तो आप आइटम लेवल पे भी बदल सकते हैं। और ये टैक्स ट्रांजैक्शन बनाते वक्त जब आइटम सेलेक्ट किया जाए तो ऑटो पॉपुलेट हो जाएगा। आप चाहे तो ट्रांजैक्शन लेवल पे भी बदल सकते हैं। अब आप उस टैक्स को सेलेक्ट करें जो इंट्रा स्टेट के लिए एप्लीकेबल होगा। इंट्रा स्टेट का मतलब अपने स्टेट के अंदर अप्लाई होने वाला टैक्स। इंटर स्टेट टैक्स में वो टैक्स सेलेक्ट करें जो अपने स्टेट के बाहर खरीदने या बेचने पे लगता है। अब सेव पर क्लिक करें।
अब अपने ऑनलाइन फाइलिंग सेटिंग्स पर जाएं। Zoho Books से आप डायरेक्टली GST returns file या इनिशिएट कर सकते हैं। GSTR one directly Zoho Books से आप फाइल कर सकते हैं, GSTR three B और GSTR nine initiate कर सकते हैं और GSTR two A reconcile भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपने GST details को इस पेज पर डालना होगा। यहाँ अपना GSTN user name डालें जो आप GST portal पे लॉगिन के समय डालते हैं। रिपोर्टिंग पीरियड को सेलेक्ट करें। रिपोर्टिंग पीरियड का मतलब है कि आप अपने GSTR one की फाइलिंग कैसे करते हैं। अगर आप हर महीने फाइल करते हैं तो मंथली और क्वार्टरली करते हैं तो क्वार्टरली को ऑप्शन चुनें। अब वो मंथ चुनें जहां से आप अपना पहला GST returns जनरेट करना चाहते हैं। यदि आप GST filing के लिए अप्रूवल को एनेबल करना चाहते हैं तो इस बॉक्स को सेलेक्ट करें और अपनी कंपनी में अप्रूवर्स को सेलेक्ट करें। इस फीचर से आप अपने सारे रिटर्न्स अप्रूवर से अप्रूव होने के बाद ही फाइल कर पाएंगे। अब ये सारे डिटेल्स डालने के बाद सेव पर क्लिक करें। इस सेक्शन में आप GST टैक्स रेट देख सकते हैं जो GST में यूज़ होता है। यहाँ दिए गए टैक्स के अलावा आप प्लस न्यू टैक्स पर क्लिक करके नया टैक्स रेट बना भी सकते हैं। यदि आप मल्टीपल टैक्सेस के साथ एक नया टैक्स ग्रुप बनाना चाहते हैं तो प्लस न्यू टैक्स ग्रुप पर क्लिक करें। यहाँ मल्टीपल taxes सेलेक्ट करके आप एक नया टैक्स ग्रुप बना सकते हैं। यहाँ हमारे पास टैक्स एग्जेम्पशन का भी ऑप्शन है। टैक्स एग्जेम्पशन आप तब यूज़ कर सकते हैं जब आप कुछ ऐसी चीज़ें खरीदते या बेचते हैं जिनको सरकार ने GST से बाहर रखा है, जैसे कि डेयरी प्रोडक्ट्स, मीट, काजल एक्सेट्रा। नया टैक्स एग्जेम्पशन क्रिएट करने के लिए आप प्लस न्यू टैक्स एग्जेम्पशन पर क्लिक करें, एग्जेम्पशन रीज़न डालें और आवश्यक है तो पूरा डिस्क्रिप्शन भी डाल सकते हैं। फिर चुनें कि ये एग्जेम्पशन कस्टमर या आइटम्स पर लागू होगा। अब सेव पर क्लिक करें। यदि आप इस एग्जेम्पशन को डिलीट करना चाहते हैं तो इस पर जाएं और ट्रैश आइकन पर क्लिक करें। अब आपने अपने सभी GST details डाल के अपना ऑर्गेनाइजेशन को सेट कर लिया है। यदि आपको कोई क्वेरीज है तो आप support dot India at Zoho Books dot com पर हमें लिख सकते हैं। धन्यवाद।